हेलो दोस्तों, फिर से स्वागत है मेरा चैनल पे। मेरा चैनल का नाम है ELECTRONICS INDIA। मैं लोटन फिर लेके आया हूँ एक नया वीडियो। देख सकते हैं हमारे पास 21 इंच का एक एलजी का टीवी है, ये फ्लैटन का टीवी है। इस टीवी का प्रॉब्लम देखूंगा, सॉल्यूशन करके ही बताऊंगा। तब तक हमारा वीडियो लास्ट तक देखते रहिए। और मेरा चैनल पे जो नया दोस्त है उसको कहूँगा मेरा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को दबा देना, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर देना। जब भी मैं नया नया वीडियो लेकर आऊँगा आप लोगों को मिलते रहेंगे। ठीक है दोस्तों, इस टीवी का प्रॉब्लम क्या है वो पहले देख लेते हैं। दोस्तों जब मैं टीवी को पावर देता हूँ, पावर देने के बाद जो हमारा POWER INDICATOR होता है वो हमारा ऑन नहीं हो रहा है। देखिए मैं पावर दे चुका हूँ और पावर स्विच भी ऑन कर चुका हूँ, लेकिन ये वाला जो इंडिकेटर होता है इंडिकेटर ग्लो नहीं कर रहा है और हमारा टीवी पूरी तरह से डेड हो होके आया है। इस टीवी का प्रॉब्लम क्या है वो पहले देखने के लिए पहले टीवी को ओपन करना पड़ेगा। ओपन करने के बाद ही देखूंगा कहाँ पे प्रॉब्लम हो रहा है। ठीक है दोस्तों, मैं टीवी को खोल लेता हूँ। दोस्तों मैंने टीवी को ओपन कर चुका हूँ। ओपन करने के बाद ये रहा हमारा 21 इंच का ट्यूब है, ये वाला हमारा योक कॉयल और ये रहा हमारा बेस पीसीबी। दोस्तों ये रहा हमारा मेन पीसीबी और आज का जो प्रॉब्लम आया है ये हमारा मेन पीसीबी का ही प्रॉब्लम है। और मेन पीसीबी का कहाँ पे प्रॉब्लम होता है वो देखने के लिए पहले पीसीबी को चेक करना पड़ेगा। और ज़्यादातर दोस्तों हमारा POWER INDICATOR नहीं ऑन हो रहा है, मतलब हमारा POWER SECTION से रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकता है, क्योंकि हमारा POWER SECTION का जो वोल्टेज आउटपुट करता है, आउटपुट करने के बाद ही हमारा 12 वोल्ट जो लाइन सिस्टम होता है उस पर 5 वोल्ट 3.3 बनना शुरू कर देता है और ऑन हो जाता है हमारा POWER INDICATOR। लेकिन POWER INDICATOR नहीं चल रहा है, मतलब हमारा POWER SECTION related problem है। POWER SECTION related problem हो सकता है या हमारा आउटपुट सेक्शन जो होता है, आउटपुट सेक्शन का जो हॉरिजॉन्टल सेक्शन होता है, हॉरिजॉन्टल सेक्शन शॉर्ट हो जाएगा या हमारा ईएसटी खराब हो जाएगा तो इस वाला प्रॉब्लम देगा। इसीलिए जो वोल्टेज हमारा 110 वोल्ट या 120 वोल्ट जो हमारा ईएसटी को सप्लाई दिया जाता है, वो ईएसटी का सप्लाई हमारा वोल्टेज को ग्राउंड के साथ शॉर्ट कर देगा तो हमारा POWER SECTION बढ़ जाएगा और वो भी हमारा POWER INDICATOR नहीं ऑन करने देगा। इसीलिए एक एक चीज़ को चेक करना है। जैसे हमारा पहले POWER SECTION का जो है, POWER SECTION से जो वोल्टेज निकल के आके जो हमारे ईएसटी को ऑन करता है वो वाला वोल्टेज को आउट कर देना है। जैसे हमारा ये वाला जो हमारा बी प्लस का जो पॉइंट है, ये बी प्लस का पॉइंट का जो रेजिस्टेंस दे के सप्लाई दिया गया है हमारा ईएसटी को, वो ईएसटी को चेक करना है। ईएसटी को जो चेक करना है शॉर्टेज है क्या नहीं, और ये वाला जो रेजिस्टेंस है रेजिस्टेंस को मैं ओपन कर दूंगा। ओपन कर देने से क्या होगा, हमारा POWER SECTION अलग हो जाएगा और हमारा ईएसटी सेक्शन अलग हो जाएगा। उससे पहले कुछ चीज़ दिखा देता हूँ, जो हमारा पार्ट्स लगाया हुआ है इस पर वो दिखा देता हूँ। हमारा जो वर्टिकल आईसी लगाया हुआ है वो भी देख लेते हैं। इस पर वर्टिकल आईसी लगाया हुआ है T D A, four eight six five A J हमारा वर्टिकल आईसी है। और हमारा जो पावर एस टी आर है उसको आप लोग को दिखाने इस पे हमारा कैमरा नहीं फोकस जा रहा है, और इसका नंबर भी बता देता हूँ।
इसका number W six five five four A, ये वाला हमारा एस टी आर का नंबर है, देख सकते हैं शायद दिख, दिख रहा है। और हमारा जो मेन प्रोसेसर दिया गया है, ये प्रोसेसर का नंबर भी देख लीजिए, T D A one two one three five P S N three three A L six, ये वाला हमारा मेन प्रोसेसर दिया गया है। इसके बाद देखेंगे हमारा POWER SECTION से ई एस टी को अलग करके, ई एस टी का नंबर उठ गया है, इसका नंबर शायद होगा हमारा जो six zero zero six N होता है, हमारा ये वाला ई एस टी लगाया हुआ है। और इस पे क्या करेंगे, ये वाला जो रेजिस्टेंस है रेजिस्टेंस को ओपन कर देते हैं। जो हमारा ये जो बी प्लस है, ये जो बी प्लस होके हमारा पॉइंट है जो हॉरिजॉन्टल सेक्शन से कनेक्टेड है, ये वाला फॉइल को पकड़ के चलिए, ये वाला जो रेजिस्टेंस है ये रेजिस्टेंस को मैं ओपन कर दूंगा। ओपन कर देने से हमारा ई एस टी अलग हो जाएगा और हमारा POWER SECTION अलग हो जाएगा। ठीक है, मैं ओपन करके चेक करता हूँ क्योंकि हमारा शायद हमारा आउटपुट सेक्शन ख़राब हो सकता है। दोस्तों मैं मीटर को बाजार मोड पे रख चुका हूँ और बाजार मोड पे रखने के बाद इसको चेक करेंगे। जैसे मैं ग्राउंड के साथ कनेक्ट करता हूँ, ये हमारा ग्राउंड का पॉइंट है, तो हमारा शो करेगा, हमारा मीटर बाजार बाजेगा। तो बाजार आप लोग सुन सकते हैं। और जो हमारा हॉरिजॉन्टल हॉट सेक्शन होता है, जो ई एस टी का लाइन, वो ई एस टी का जो कूल सेक्शन, सॉरी दोस्तों कूल सेक्शन बोला जाता है, इस पर बहुत ज़्यादा वोल्टेज तैयार होता है। इस वाला पॉइंट पे जब मैं टच करता हूँ तो हमारा मीटर नहीं बज रहा है, मतलब हमारा आउटपुट सेक्शन पे कोई भी शॉर्टेज नहीं है। फिर भी क्या करेंगे, ये वाला जो रेजिस्टेंस है रेजिस्टेंस को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद एक बार फिर से पावर देंगे। दोस्तों देखिए मैं ये वाला रेजिस्टेंस को मैं ओपन कर चुका हूँ। ओपन करने के बाद फिर से एक बार टीवी को पावर देंगे। जैसे मैं टीवी को पावर दिया, पावर देने के बाद जो हमारा POWER INDICATOR जलना चाहिए वो POWER INDICATOR नहीं जल रहा है। इसके बाद चेक करेंगे हमारा जो POWER SECTION है, जो POWER SECTION का जो इनपुट सेक्शन होता है, इनपुट सेक्शन चॉपर का आउटपुट होता है, इनपुट होता है। इनपुट सेक्शन को चेक करेंगे, इनपुट इन होगा तो वोल्टेज इन होगा तो आउटपुट होगा ना, इसीलिए क्या करेंगे पहले इनपुट सेक्शन को चेक करते हैं। जैसे चेक करना है पहले ये वाला फ्यूज, क्योंकि फ्यूज चेक करने के लिए क्या करता है, फ्यूज चेक करना क्यों है, क्योंकि आउटपुट सेक्शन तो शॉर्टेज नहीं है, लेकिन POWER SECTION जब तक शॉर्टेज नहीं होगा तो हमारा ये वाला फ्यूज भी नहीं उड़ता है। लेकिन ये फ्यूज को लगाना ज़रूरी होता है, इसीलिए फ्यूज को पहले चेक कर लेंगे। जैसे मैं बाजार मुठ पे ही मीटर को रखा हूँ और रखने के बाद इसको फिर से एक बार चेक कर लेते हैं। देखिए इसका जो फ्यूज है वो फ्यूज भी हमारा ऑन नहीं, फ्यूज भी हमारा सही नहीं है और इसका बाजार मुठ पे बाजार भी नहीं बज रहा है और मतलब हमारा फ्यूज भी उड़ चुका है, क्योंकि हमारा इनपुट सेक्शन पे ही कुछ तो शॉर्टेज है, इसलिए फ्यूज उड़ गया है। इसलिए फ्यूज को मैं नया वाला रिप्लेस कर देता हूँ और रिप्लेस करने के बाद हम लोग चेक करेंगे और, और क्या शॉर्टेज दे रहा है। नहीं तो शॉर्टेज नहीं होगा तो फ्यूज नहीं उड़ता है। हमारा कलर सेक्शन, कलर टीवी जो होता है, कलर टीवी जो होता है उसका जो एस एम पी सर्किट होता है, एस एम पी सर्किट पे हमारा कभी भी ऐसे ही हमारा फ्यूज नहीं उड़ता है, क्योंकि ये मैं बार-बार बताता हूँ हमारा वीडियो पे, ऐसे ही कुछ नहीं होता है। कुछ कर, कुछ होने के लिए पहले ही कुछ पार्ट्स को शॉर्ट होना होता है, जैसे कोई पार्ट जल गया है या शॉर्टेज हो गया है, उसके बाद ही हमारा ये वाला फ्यूज उड़ता है। ठीक है, मैं फ्यूज को रिप्लेस कर देता हूँ और उसके बाद चेक करेंगे ये वाला हमारा स्विच। स्विच को चेक करना है, जो हमारा बाजार मुठ पे रखूँगा और उस पर चेक करूँगा। देखिए हमारा स्विच सही बता रहा है। उसके बाद जो हमारा जो कॉयल दिया जाता है, हॉरिजॉन्टल, सॉरी दोस्तों, पावर कॉयल दिया जाता है, जो हमारा न्यूट्रल और फेज को जो हमारा ज़्यादातर इस पे जो हमारा फ्रीक्वेंसी आता है वो फ्रीक्वेंसी को सही तरीके से कंट्रोल करने के लिए ज़्यादा हार्ज नहीं आए, इसीलिए ये वाला कॉयल दिया जाता है। देखिए हमारा ये कॉयल भी काम कर रहा है, ये पहला नंबर, ये दूसरा नंबर, मतलब हमारा कॉयल भी सही बता रहा है। उसके बाद क्या होता है, हमारा थ्री लेग का पीटीसी होता है। <coughs> थ्री लेग का जो पीटीसी होता है, पीटीसी कभी-कभी क्या होता है, हमारा शॉर्टेज हो जाता है। थ्री लेग का पीटीसी क्या होता है, एक पीटीसी का दो पीटीसी दिया जाता है, वो उस पी एक ही पीटीसी के अंदर में होता है। एक पीटीसी हमारा न्यूट्रल और फेज को कंट्रोल करता है और एक पीटीसी हमारा डिगोजिंग कॉयल के लिए काम करता है। इसीलिए जो न्यूट्रल और फेज के लिए जो पीटीसी दिया जाता है, कभी-कभी क्या होता है वो शॉर्टेज हो जाता है, इसीलिए पूरी POWER SECTION को बैठा देगा और हमारा POWER SECTION का फ्यूज उड़ जाएगा। ठीक है, वो भी चेक कर लेंगे, क्योंकि इस पे चेक करना एक एक चीज़ को ज़रूरी है। देखिए ये शॉर्टेज नहीं बता रहा है, लेकिन ये देखिए पूरी पूरी तरह से शॉर्टेज नहीं है। मतलब क्या हुआ है, अभी तक हमारा पीटीसी तक हमारा कुछ भी शॉर्टेज नहीं बता रहा है। उसके बाद क्या करेंगे, डायरेक्टली मैं चला जाऊंगा पावर कैपेसिटर पे। पावर कैपेसिटर को चेक करेंगे, क्योंकि पावर कैपेसिटर पे जो सिस्टम होता है वो कभी-कभी शॉर्ट हो जाता है। इसके बाद रह गया है एक डायोड, जो ब्रिज डायोड होता है। ब्रिज डायोड ज़्यादातर हमारा हंड्रेड परसेंट पे वो वन परसेंट या टू परसेंट ही हमारा ये वाला जो ब्रिज डायोड दिया जाता है, ब्रिज डायोड ख़राब होता है, ये ज़्यादातर ख़राब नहीं होता है। उसके बाद जो हमारा कैपेसिटर रहता है, कैपेसिटर पे चेक किया तो मुझे बता रहा है कैपेसिटर पे कोई भी शॉर्टेज नहीं है, क्योंकि कभी-कभी कैपेसिटर भी अंदर से शॉर्टेज हो जाता है, ख़राब हो जाता है। और ये कैपेसिटर को चेक करना है, मतलब हमारा चेक करने से ये जो हमारा एसटीआर रहता है, एसटीआर भी पता चल जाता है। हमारा एसटीआर पे जो इनपुट वोल्टेज होता है, जो हाई वोल्टेज को रिलीज करता है या स्विचिंग करता है, वो स्विचिंग पिन हमारा ग्राउंड के साथ शॉर्टेज है कि नहीं। ये हमारा ग्राउंड वाला पिन, सॉरी दोस्तों, ये वाला ग्राउंड वाला पिन और ये हमारा स्विचिंग पिन, ये भी शॉर्टेज नहीं बता रहा है। मतलब शॉर्टेज है कहाँ, हमारा पूरा सिस्टम तो सही बता रहा है, लेकिन शॉर्टेज तो कोई के कहाँ पे है वो चेक करना ही हमारा टेक्नीशियन का काम है। ठीक है, क्या करते हैं, पीसीबी को पलट लेंगे और पलटने के बाद ये वाला फ्यूज तो हमारा ख़राब हो चुका है, फ्यूज को चेंज कर देंगे, ओपन कर लेते हैं। उसके बाद एक चीज़ रह जाता है, जो हमारा स्विच तो ओके हो गया है, फ्यूज भी लगा लूँगा, हमारा डायोड भी सही है। उसके बाद जो हमारा हाई सिंक का जो एक बड़ा वाला पीएफ दिया जाता है, एक छोटा वाला पीएफ दिया जाता है। ये छोटा वाला पीएफ हमारा शॉर्टेज है होके वो बास्ट हो चुका है, इसीलिए ही हमारा पूरी तरह से POWER SECTION हमारा बंद हो गया है। एक चीज़ गौर कीजिए, ये वाला देखिए गाउन के साथ, गाउन के साथ एक बड़ा वाला पीएफ दिया गया है और गाउन के साथ एक छोटा वाला पीएफ दिया गया है। ये हमारा इनपुट होता है हमारा 350 वोल्ट, जो हमारा पावर कैपेसिटर स्टॉकेज करता है और पावर चॉपर को ट्रांसफ़र करता है। और उसके बाद एक कॉयल होके जो हमारा हाई सिंक का कॉयल जो चॉपर पे रहता है उस पे हमारा हाई सिंक तैयार होता है, जो हमारा एसटीआर का जो हाई सिंक का स्विचिंग पिन के साथ कनेक्टेड है, वो वाला पिन पे एक बड़ा वाला पीएफ दिया गया है, एक छोटा वाला पीएफ दिया गया है। ये छोटा वाला पीएफ ही हमारा शॉर्टेज हो गया है। ये ज़्यादातर दोस्तों हमारा 40% तक हमारा ये वाला पीएफ खराब हो जाता है और ख़राब होने का मतलब ही पूरी POWER SECTION को शॉर्टेज कर देगा और हमारा सिस्टम को बैठा देगा। ठीक है, मैं ये पीएफ को ओपन करके भी आप लोगों को दिखा देता हूँ तो पता चल जाएगा हम मैं सही था या गलत था। ठीक है, मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। दोस्तों देखिए, मैं बड़ा वाला पीएफ और छोटा वाला पीएफ का अंदर में मैं छोटा वाला पीएफ को खोल चुका हूँ और खोलने के बाद ये देखिए हमारा पीएफ, जो पीएफ हमारा बास्ट हो चुका है, अंदर मिडिल साइड से बास्ट हो चुका है और पीछे साइड से भी देखिए ये पूरी तरह से बास्ट हो, बास्ट हो चुका है। और इसका जो नाम था दोस्तों, मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ, शायद नहीं दिखेगा क्योंकि ये छोटा सा पार्ट से नहीं दिख रहा है। ये वन जीरो टू के, टू के बी का पीएफ था। इस पीएफ को रिप्लेस करना है और रिप्लेस करने के बाद में इसको क्या करेंगे, फ्यूज भी लगाएंगे और ये वाला नया वाला पीएफ लगाने के बाद पावर भी देंगे। पावर देने के बाद देखेंगे अदर्स क्या प्रॉब्लम है, क्योंकि इसको रिप्लेस नहीं करने, जब तक रिप्लेस नहीं करेंगे तो आप प्रॉब्लम को नहीं चेक कर सकते हैं। ठीक है, मैं पीएफ को चेंज कर लेता हूँ।
दोस्तों ये जो हमारा 102 का पीएफ था, उसके बदले में मैं ये वाला पीएफ लगाऊंगा, जो हमारा नंबर है इसका शायद नहीं दिखेगा, ये सिक्स एट वन के का, ये टू के बी का पीएफ है, इसको लगाएंगे। और लगाने के बाद इस पर जो हमारा सिस्टम का जो वोल्टेज वोल्टेज प्रॉब्लम दे रहा था, जो हमारा सिस्टम चालू ही नहीं हो रहा था, वो वाला प्रॉब्लम सॉल्व हुआ कि नहीं वो देखेंगे। दोस्तों देखिए मैं पुराना वाला पीएफ को रिप्लेस करके नया वाला पीएफ भी लगा चुका हूँ और नया वाला फ्यूज भी लगा चुका हूँ। देखिए फ्यूज भी चेंज कर दिया हूँ और पीएफ को भी। और उसके बाद मैं पीसीबी को पलट लेता हूँ, क्योंकि पावर जो वोल्टेज होता है वोल्टेज को चेक करना आसान होगा। और दोस्तों मैंने पीएफसी को पीसीबी को पलट चुका हूँ और पलटने के बाद इसको पहले सीरीज को सीरीज लैम्प पे लाइन दूंगा, क्योंकि हमारा आदर्श कुछ शॉर्ट रहेगा तो हमारा सिस्टम पे सीरीज लैम्प जल जाएगा, नहीं तो और कुछ जल जाएगा। ठीक है, मैं सीरीज पे लाइन दे देता हूँ। सीरीज पे लाइन देने के बाद हमारा जो सीरीज लाइन है वो थोड़ा सा जल रहा है, वो बंद हो गया है। और देखिए हमारा पावर इंडिकेटर भी ऑन हो चुका है। मतलब दोस्तों हमारा जो आउटपुट सेक्शन का जो वोल्टेज होना चाहिए वो वोल्टेज तैयार होना शुरू कर दिया है और हमारे सिस्टम पे जो शॉर्टेज था वो शॉर्टेज हट गया है। और उसके बाद चेक करेंगे, इस पर जब चेक करेंगे तो हमारा मिलेगा 165। ये बहुत ज़्यादा बता रहा है, क्यों बता रहा है वो भी बता दूंगा। और उसके बाद मिलता है हमारा इस पर टेन वोल्ट, देखिए नाइन पॉइंट थ्री। और उसके बाद और एक वोल्टेज मिल जाता है इस पर हमारा जो साउंड सेक्शन के लिए दिया जाता है, देखिए सत्रह वोल्ट, मतलब हमारा सभी वोल्टेज तैयार हो गया है। ये वोल्टेज क्यों ज़्यादा है, ये वन हंड्रेड टेन ट्वेंटी तक होना चाहिए, ट्वेंटी फाइव तक होना चाहिए, क्योंकि हमारा ई एच टी पे जो वोल्टेज जाना चाहिए वो वोल्टेज पे कोई भी लोड नहीं है। मैं ई एच टी को ओपन कर दिया था, इसीलिए ये वाला जो रेजिस्टेंस को मैंने ओपन कर दिया था, रेजिस्टेंस को फिर से कनेक्ट करेंगे। ठीक है, मैं कनेक्ट कर देता हूँ, उसके बाद आदर्श वोल्टेज को बता दूंगा कहाँ पे कितना वोल्टेज रहता है। दोस्तों मैंने रेजिस्टेंस को कनेक्ट कर चुका हूँ और मैं डायरेक्ट पावर दे देता हूँ। पावर दे दिया और हमारा सिस्टम पे टीवी भी स्टार्टिंग हो चुका है। फिर भी एक बार चेक कर, चेक करवा देता हूँ, क्योंकि इस पे हमारा 163 तक वोल्टेज आ गया था, इस पे 113 वोल्ट है और हमारा इस पे 9 वोल्ट था, देखिए 10.8 हो गया है। और इस पे वोल्टेज था 17 वोल्ट, ये हमारा 15.3 हो गया है, क्योंकि ये थोड़ा थोड़ा सा ये वोल्टेज बढ़ गया था, ये हमारा ई एच टी पे लोड नहीं था। और इसके बाद ये जो 10 वोल्ट जो है, 10.7 वोल्ट जो है, ये 10.7 वोल्ट कहाँ पे जाता है, इस पे डायरेक्टली जाता है। इस पे जो हमारा एक रेगुलेटर लगा रहता है, जो 4 पिन का रेगुलेटर, जो इनपुट होता है तो हमारा इस वाला पॉइंट पे, देखिए इस वाला पॉइंट पे हमारा इनपुट होगा 10.8। और उसके बाद एक आउटपुट होगा ये नाइन वोल्ट, नाइन पॉइंट वन। और तीसरा पिन होता है हमारा ग्राउंड। और चौथा पिन क्या होता है, चौथा पिन हमारा होता है स्विचिंग पिन, क्योंकि ये रेगुलेटर जो है ये स्विचिंग पे ही ऑन होता है। जब हमारा प्रोसेसर स्टैंड बाय से रिलीज करेगा और रिलीज करने के बाद 3.3 हमारा ये रेगुलेटर पे भेजेगा, तो आप हमारा ये 10 वोल्ट जो इनपुट हो रहा है आउटपुट करेगा 9 वोल्ट, क्योंकि ये स्विचिंग पिन है, स्विचिंग पिन पे हमारा मिलता है 3.3, देखिए 3.1 बता रहा है। और उसके बाद जो 9 वोल्ट हमारा जाता है कहाँ पे, एक रेगुलेटर पे। 9 वोल्ट हमारा सिस्टम पे जो एलईडी होता है या हमारा जो सप्लाई होता है उस पे जाता है, और ये रेगुलेटर पे जाता है 5 वोल्ट रेगुलेटर पे। चेक करते हैं कहाँ पे गया है, ये हमारा 3.3, ये हमारा 5 वोल्ट का पॉइंट है, सॉरी दोस्तों, ये हमारा 5 वोल्ट का रेगुलेटर है। ये रेगुलेटर पे एक रेजिस्टेंस लगा के इस पे हमारा मिलेगा 9.1, उस पे एक रेजिस्टेंस लगा के एक 5 वोल्ट रेगुलेटर को सप्लाई दिया जाता है। 7.7 बता रहा है रेजिस्टेंस के बाद, और आउटपुट करेगा हमारा 5 वोल्ट। जो देखिए इनपुट होता है हमारा इस वाला पॉइंट पे, अब मिडिल वाला पिन हमारा ग्राउंड होता है, तीसरा वाला जो पिन है वो हमारा 5 वोल्ट आउटपुट करता है। और ये जो 3.3 हमारा, ये 3.3 हमारा कहाँ से तैयार होता है, डायरेक्टली इस पे एक रेजिस्टेंस देके, एक जेनर डायोड देके इस पे 5 वोल्ट पे हमारा 5 वोल्ट बनाया जाता है, जो सप्लाई दिया जाता है हमारा जो आईआर होता है, आईआर, आईआर <clears throat> और हमारा इंडिकेटर पे, वही थ्री, थ्री पॉइंट थ्री ऑन होके हमारा मेन प्रोसेसर पे जाता है और हमारा ये जो इफ्रॉम आईसी जो बोला जाता है, इफ्रॉम मेमोरी पे जाता है। मेमोरी का इनपुट होता है, इस पे हमारा 3.3 बताता है, और H C L H D A voltage भी इस पे स्टोर करता है, वोल्टेज दिया जाता है इस पे डाटा स्टोर करने के लिए। और डाटा स्टोर करने के बाद हमारा सिस्टम चार स्टैंड बाई से रिलीज करता है तो हमारा 9 वोल्ट से, 10 वोल्ट से 9 वोल्ट तैयार करता है, और 9 वोल्ट तैयार करने के बाद हमारा इस पे 5 वोल्ट और 9 वोल्ट जो होता है इस पे आता है, जो हमारा मेन प्रोसेसर रहता है। इस पे एक इनपुट वोल्टेज रहता है जो 3.3 स्टार्टिंग वोल्टेज के लिए, और रनिंग वोल्टेज के लिए इस पे दिया जाता है एक 8 वोल्ट और एक 5 वोल्ट। जो 8 वोल्ट काम करता है हमारा हॉरिजॉन्टल सेक्शन के लिए, और 5 वोल्ट काम करता है हमारा वर्टिकल सेक्शन के लिए और आधार सेक्शन के लिए। और जब हमारा स्टैंड बाई से रिलीज होने के बाद हमारा 9 वोल्ट तैयार होना शुरू कर देगा, 5 वोल्ट तैयार होना शुरू कर देगा, तब क्या होगा, हमारा जो ट्यूनर रहता है, जो हमारा पहले वाला केबल का कनेक्शन रहता है, उस पे हमारा 5 वोल्ट इस पे मिल जाएगा।
देखिए मैं बताता हूँ, इस पर हमारा फाइव वोल्ट मिलेगा। देखिए फाइव वोल्ट मिल रहा था। मतलब दोस्तों सभी वोल्टेज ओके हो गया है। और एक चीज़ बता देता हूँ, हमारा जो ई सेक्शन होता है ई सेक्शन पे जब हमारा 110 वोल्ट हमारा ई को पहुँच जाता है और हमारा हॉरिजॉन्टल सेक्शन ऑन कर देता है आईसी, तब हमारा हॉरिजॉन्टल सेक्शन ऑन होने के बाद ये स्विचिंग पिन पे हमारा ज़्यादा स्विचिंग ऑन हो जाता है और ज़्यादा वोल्टेज ई सेक्शन के लिए वोल्टेज तैयार कर तैयार कर देता है। और उसके बाद इस पे कुछ कुछ वोल्टेज तैयार होता है, जैसे 14 वोल्ट प्लस 14 वोल्ट माइनस और हमारा 180 वोल्ट और हीटर का वोल्टेज। हीटर मतलब हमारा जो फिलामेंट रहता है इसको हीटर बोला जाता है। और 180 वोल्ट जो हमारा आरजीबी को कॉल कलर को कंट्रोल करता है, उस पर हमारा आरजीबी पे इस पे वोल्टेज मिलेगा 180 वोल्ट। देखिए 193 बता रहा है। और 14 वोल्ट प्लस 14 वोल्ट माइनस जो होता है हमारा वर्टिकल सेक्शन को, जो वर्टिकल सेक्शन पे आईसी लगा रहता है उस पे काम करता है। जो 14 वोल्ट प्लस 14 वोल्ट माइनस, देखिए इस पे ई पे मिलेगा एक 14 वोल्ट प्लस 14 वोल्ट माइनस, और इस पे हमारा 14 वोल्ट माइनस मिल गया और एक पिन मिलेगा हमारा 14 वोल्ट प्लस के लिए। ये हमारा 14 वोल्ट प्लस का पॉइंट, ये देखिए 14 वोल्ट प्लस, और हमारा वर्टिकल आईसी ऑन हो जाता है। वर्टिकल सेक्शन, हॉरिजॉन्टल सेक्शन सभी ऑन होने के बाद हमारा टीवी पे स्क्रीन भी ऑन होना चाहिए। देखिए दोस्तों हमारा टीवी का स्क्रीन भी ऑन हो चुका है। इस पे एवी मोड पे डालने के बाद हमारा जो एवी कॉर्ड लगाने के बाद हमारा पिक्चर भी आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, हमारा पहले टीवी आया था, इंडिकेटर भी नहीं ऑन था और हमारा सिस्टम पूरी तरह से डेड हो गया आया था और हमारा सिस्टम पे कोई भी पिक्चर नहीं था। अब मैंने क्या किया, टीवी को पावर दिया, पावर देने के बाद हमारा POWER INDICATOR जल गया और स्टैंड बाई से रिलीज हो गया और हमारा टीवी पे पिक्चर भी आ चुका है। जो हमारा लाइट भी नहीं था और पिक्चर भी नहीं था वो हमारा सिस्टम पे आ गया है। थोड़ी देर के बाद ऑन होता है सभी टीवी, जो एलजी और सैमसंग होता है, देखिए ऑन हो गया है। मतलब दोस्तों आज का जो प्रॉब्लम था वो पूरी तरह से सॉल्व हो चुका है। हमारा आज का प्रॉब्लम था हमारा POWER SECTION, POWER SECTION का जो हाई सिंक का पॉइंट होता है, हाई स्विचिंग पिन का, उस पर हमारा जो कैपेसिटर पीएफ लगा रहता है वो वाला पीएफ हमारा बास्ट हो चुका था और इसीलिए हमारा इनपुट का जो फ्यूज रहता है वो फ्यूज भी उड़ चुका था। इसीलिए नया वाला सिस्टम को जो फ्यूज और हमारा पीएफ लगाने के बाद हमारा सिस्टम पूरी तरह से रेडी है। ठीक है दोस्तों, इसी तरह का नया नया वीडियो मिलने के लिए मेरा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को दबा देना, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर देना। जब भी मैं नया नया वीडियो लेकर आऊँगा आप लोगों को मिलते रहेंगे। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए दोस्तों गुड बाय।